स्वागत है आपका हमारे इस YouTube platform Rudra civil services में। जैसा कि आपको विदित है कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में माननीय हाईकोर्ट ने अपना डिसीजन सुना दिया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने साठ पैंसठ प्रतिशत के पक्ष में अपना डिसीजन सुनाया है, लेकिन अब ये मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट के समक्ष चला गया है। मैंने आपको पहले ही अपने वीडियो में बता रखा था कि ये मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट के अधीन जा रहा है। तो अब यहाँ फैसला देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या आता है। सच तो ये है कि विद्यार्थी थक चुके हैं, लगभग डेढ़ दो सालों से वो लड़ाई लड़ रहे हैं। पता नहीं इसके लिए जिम्मेदार कौन है। हमारी सरकारें जिम्मेदार हैं कि हमारा तंत्र जिम्मेदार है, हमारी प्रशासनिक व्यवस्था जिम्मेदार है, या फिर हमारी न्यायिक व्यवस्था जो कि इतने लंबे समय तक मामले को खींच ले जाती है, जो कि छात्रों के हित और छात्रों के भविष्य से जुड़ा होता है। न जाने किछ कितने छात्र तनाव में इस समय रहते हैं, कितने छात्रों छात्र छात्राओं की उम्मीदें बंधी रहती हैं। कुल मिला जुला कर अब यही सोचा जाना चाहिए कि जितनी जल्दी से जल्दी माननीय सुप्रीम कोर्ट इस पर अपना फैसला सुना दे। और सुप्रीम कोर्ट का फैसला क्या होगा, मैं बस कुछ तथ्य पेश कर सकता हूँ, कोई न्यायाधीश नहीं हूँ कि जजमेंट सुना सकूँ, पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अब तक के अपने पिछले सभी निर्णयों में इस बात को आधार बनाया है कि कोई भी सरकार या आयोग परीक्षा कराने के बाद नियम लागू नहीं कर सकती, किसी भी प्रकार का नियम ऐड नहीं कर सकती। और मुझे लगता है कि इस केस में तो यही हुआ है, परीक्षा के बाद ये साठ और पैंसठ प्रतिशत का नियम लागू हुआ है। अगर सरकार या आयोग इसे पहले ही क्लियर कर दी होती तो इतना बड़ा तमाशा खड़ा ही नहीं होता। खैर, ये देखना बाकी होगा कि माननीय सुप्रीम कोर्ट का क्या फैसला आता है। मैंने अपनी राय रखी है, ये बस मेरी अपनी राय है, कोई डिसीजन नहीं है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जैसे जैसे सूचनाएं आएंगी मैं आपको जल्द से जल्द पहुंचाऊंगा सारी सूचनाएं। धन्यवाद दोस्तों।